हेलो दोस्तों स्वाफ आते हैं आपका हमारी यूट्यूब चैनल सुपरफायंड टेक्निकल मैं दोस्तों आज हम सेखेंगे कि अपने फोटो को गोगल ड्राइब में कैसे सेप करें क्या होता है जब हमारे फ़ॉन में डाटा होता है वह सारा डिल्ट हो जाता है नमबर फोट लेते हमारे फोटो जब किसी कारण हम आपना फॉन डिट हो ZAT तो हमारा सारा डाटा डर्ट हो जाता है लेकिन गुल ड्राई में फूटो सेब करने के बाद हमारा data डिटने joking होता है जब हम दुबारे से अपनी छीम нас fon में लोगिन करेंगे तो बहुत सारा डाटा हमारा बापस आजाता है तो आज हम सीखेंगे कि गूगल ड्राइब में फोटो और वीडियो कैसे सेफ करें तो चलिए सबसे पहले हमें जाना अपने गोगल ड्राइब में आपके पास जब आप एंडुएट फोन चलाते हैं तो जीमेल भी होगा और जब जीमेल होगा तो गूगल ड्राइब भी होगा तो चलिए हम चलते हैं अपने गूगल ड्राइब में आप मैंने प्राइबसी पासपर्ट ल दोस्तों मैंने यहां पर अपनी इस डाय में पहले सी फोटू सेप कर लखें तो चलिए हम किसी दूसरी जीमेल में सेप करते हैं तो हमें यह जीमेल रिले में अब भी कुछ भी नहीं शेप क्या हुआ तो चलिए हम सीखेंगे फोटू कैसे करती हैं इस प्लस वाले आइकेंपे क्लिक करते हैं और यहां से घमर जो अप्लोड करना होता है अप्लोडवाले क्लिक ते हैं आप फिक grounding करते हैं अब आप यहां से किसी भी वीडियो या फोटो को सेब परना साते हैं तो बड़ी आसानी से से हो जाएंगे चलिए हम इस फोटो को ले लेते हैं फिर यह हमारा सेब हो चुका है इसी परकार हम किसी वीडियो को भी सेब परके देख लेते हैं है यह मारा फोटो अप्लोड हो रहा है चलिए हम ले लेते हैं प्लिस वाले अएकन पर दुबारा किलिक करते हैं आप लोट वाले पर किलिक करते हैं और यहां पर बहुत सार कुछ भी x y z कुछ भी कर सकते हैं यहां से आफ आप को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कोई हम देडियों से लिएते हैं ही तो हम एंटो वीडियों तो जैसे यह है तो हम इसे अपने ड्राइब में से कर सकते हैं यह भी हमारी परोफरींची में एड हो चुकिया तो दोस्तों हम अब इसे कभी भी हमारा फॉन डिसेट लग जाता है तो हमारा जो डार्टा है वो डिलिट नहीं होगा आप कभी भी ये दीखने भी बड़ी आसानी है कोई प्रॉब्लम ने आगे लिए उन में आप अकरांग को देखना है आप अपने गोगल ड्राइब में गए त्राइब से पासपोर्ट डाल लखाए मेने और आसानी से आपको यहां मिल जाएंगे तो आपका ये डाटा कभी भी लोगिन कर सकते हैं कितनी भी इसमें मेमोरीज भी काफी दियर की होती है तो कोई भी दिक्कत नहीं आगी आज से अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक, सेयर, कमेंट करना न भोलें धन्यवाद